तो Macrame Mirror चलिए बना लेते हैं। तो हमने दस नंबर के दो रिंग लिए हैं बड़े और दस नंबर की मिरर ले लिए हैं और एक वाइट कलर और एक ब्लू कलर। तो दो लच्छी ये और दो ये, पूरा हमने चार लच्छी ले लिया है, उतना लगेगा नहीं, कम ही लगेगा। तो इस तरीके से चलिए नॉट बना लेते हैं पहले रिंग में। तो हमने माइक्रम को डेढ़ मीटर कट किया है, एक माइक्रम को, धागे को। तो इस तरह से चालीस धागा ये, चालीस धागा ब्लू कलर, वाइट और ब्लू, चालीस चालीस धागा डेढ़ मीटर कट किए हैं। तो इस तरीके से अब हम नॉट में फंसा लेते हैं और मिरर लगा लेते हैं, पहले सेट कर लेते हैं। नीचे वाला हमारा कंप्लीट हो गया। अब दूसरा रिंग भी हम डाल देते हैं और इसके बीच में मिरर डाल देते हैं। मिरर को सेट कर लेते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से। तो हमने सेट करके अब दूसरे रिंग में फंसाते जाएंगे। वाइट वाले धागा को इस तरीके से फंसा देंगे। देखिए अब हम इसमें मोती लगाएंगे, चार नॉट ले लेंगे। अब बीच वाले में अब हमें मोती लगा लेना है। अब मोती को अब फंसा लेना है नॉट ही बना के। नॉट इस तरीके से बनेगा। बहुत ही खूबसूरत लगता है दोस्तों ये मिरर, आप लोग ज़रूर बनाइएगा। ये देखिए इस तरीके से अब हम कंप्लीट करते हैं। तो इस तरीके से चारों तरफ बना के कंप्लीट करेंगे। तो चलिए आगे देखते हैं। अब हम ये फ्लावर एक बना लिए हैं, अब दूसरा फ्लावर बना के आपको दिखाते हैं। तो देखिए इस तरीके से दूसरे मोती में लेके पाइपिंग बनाना है। देखिए पाइपिंग हमारा बन के तैयार हो रहा है। एक डोरी पकड़िए और दूसरे डोरी से पाइपिंग बनेगा। अब एक साइड का मेरा पाइपिंग बन के तैयार हो गया। अब दूसरे साइड का भी पाइपिंग बनाते हैं। जैसे ब्लू में दिख रहा है आपको, तो वही वाला पाइपिंग हमारा बन के कंप्लीट होगा अभी।
ये ऊपर वाला पाइपिंग है। अब हमारा ऊपर वाला तो हो गया, अब इसको हम राउंड करेंगे। तो देखिए मोती हमने लगा दिया है किनारे साइड से। अब दूसरे धागा लेके अब इसमें पाइपिंग करते हैं। अब धागा को दो पकड़ लेते हैं। एक धागे से पाइपिंग करने के बाद दो धागा हमने ले लिया है। ये देखिए, ये अब तीन धागा ले लिया है। जो हमारा छूट गया था धागा वो भी उसी में कवर करना है, तभी हमारा एक साइड से मोटा होता जाएगा। ये देखिए, अब ये चार धागा मेरा हो गया है। अब इसको भी कंप्लीट कर लेते हैं। इस तरीके से पूरा बना के कंप्लीट करना है। पूरे धागा को हमें लेके राउंड बनाना है। अब देखिए ये पूरा धागा मेरे में आ गया है। अब इसी से पाइपिंग बनाना है। अब इसको टर्न कर देना है। तो इस तरीके से जैसे ब्लू में दिख रहा है आपको, उसी तरीके से इसको टर्न करते जाइए। ये फ्लावर बन के कंप्लीट हुआ मेरा। अब इसी तरीके से दूसरे साइड का भी कर लेते हैं। तो ये भी हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम एक पिंक मोती ले लेते हैं बीच में लगाने के लिए। पिंक लगा दीजिए तो अच्छा लग रहा है। तो ऊपर में हमने वाइट लगाया है, अब बीच में पिंक लगा दिया है। तो देखिए इस तरीके से लगा के फिर पाइपिंग हम बनाते हैं। ये देखिए अब यहाँ से हम एक वाइट मोती लगाते हैं। ये पाइपिंग हमारा कंप्लीट हो गया। अब उस मोती वाले हिस्से से लेके इधर किनारे वाले से फिर से पाइपिंग बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमारा कंप्लीट हो गया एक साइड का। अब दूसरे साइड का भी इसी तरीके से कंप्लीट करते हैं। ये देखिए हमारा ये बनके तैयार हुआ है। पीछे से जो धागा है उसको नॉट बना लेते हैं सारे धागे को। देखिए हमारा ये फ्लावर कंप्लीट हो गया है। देखिए कुछ इस तरीके से। अब लाइटर के हेल्प से कट करके अब दोनों साइड में धागे को चिपकाते जाएंगे। देखिए ये छोटा सा लाइटर मिलता है इसके साथ। ये देखिए अब हमारा ये पूरा कंप्लीट हो गया है। अब हम ऊपर का डोरी बना लेते हैं जिससे मिरर लटकाने में आसानी रहती है। तो चलिए इसको ब्लू वाला भी बना लेते हैं। इस तरीके से बना के कंप्लीट करते हैं इसको भी, और दोनों को पकड़ के हम ज्वाइंट करेंगे।
बीच में मोती लगा के इसको भी कवर कर देते हैं इस तरीके से। देखिए अब नॉट लगा लेते हैं। अब पीछे साइड करके मिरर को पलट दीजिए तो आसानी से बन जाएगा। तो जैसे हमने वाइट वाला किया है, ठीक उसी तरीके से ये भी बनेगा। ये देखिए सारे धागों को हम फंसा लेते हैं। तो हमारा सारा फ्लावर तैयार हो गया दोस्तों। तो इस तरीके से हमने दो धागा लिया है, आधे आधे मीटर का, सॉरी एक धागा। तो एक धागे को ही फोल्ड करके इस तरीके से हम डिज़ाइन बना लेते हैं मिरर को टांगने के लिए। ये देखिए आप रिंग में भी लपेट सकते हैं, रिंग भी लगता है इसमें छोटा, और ये धागे से भी बन जाता है। तो इस इस तरीके से हम इसको भी बना लेते हैं। ये देखिए नॉट बना लेते हैं। ये देखिए हमारा <clears throat> एक नॉट कंप्लीट हुआ। अब इसको <clears throat> कट कर लेते हैं। अब लाइटर के हेल्प से इसको भी फंसा लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से हमारा ये फंस गया और ये हमारा मिरर बनके कंप्लीट हुआ दोस्तों। बहुत ही सुंदर, बहुत ही लाजवाब बना है, बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में और कलर भी बहुत ही प्यारा सा आया है। तो इस तरीके से आप बनाइए, बहुत ही अच्छा लगेगा और रूम में टांगिए। ये Macrame Mirror हमारा बनके तैयार हुआ। ये देखिए कुछ इस तरीके से बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों। तो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अच्छा लगेगा तो लाइक कमेंट ज़रूर करिएगा।